आंकड़ों के संकलन और आयोजन से संबंधित उदाहरण। Collection and arrangement of data. बच्चों, इस वीडियो में हम आंकड़ों का संकलन, कलेक्शन करना और उन्हें संयोजित ढंग से लिखने के कुछ उदाहरण देखेंगे।
दीदी दीदी।
अरे क्या बात है, आज तुम सभी एक साथ?
दीदी, पड़ोस के गाँव में मेला लगा है, क्या आप हमें ले चलोगी?
हम्म, जरूर, अगर तुम सब एक वादा करो।
क्या?
कि तुम सब एक दूसरे का हाथ पकड़ कर चलोगे ताकि कोई गुम ना हो जाए।
हाँ दीदी, हम एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ेंगे।
तो ठीक है, चलो हम मेले जाने की तैयारी करते हैं। लेकिन जाने से पहले मैं जो पूछूं तुम लोग अपने हाथ ऊपर करके उत्तर देना, ठीक है?
ठीक है दीदी।
तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कौन बच्चा कौन सा झूला झूलेगा या कौन सा खेल खेलेगा, ताकि कल वहां जाकर टिकट खरीदने में आसानी हो। बताओ, किसको जायंट व्हील या बड़ा चक्र पर झूलना है? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह।
मुझे डर लगता है दीदी।
कोई बात नहीं, तुम दूसरे झूले पर झूल लेना। अब बताओ, किस किस को हिंडोले पर झूलना है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ और दस। वाह!
उस पर मेरा सर घूमता है दीदी।
कोई बात नहीं, तुम कोई और खेल खेल लेना। अब बताओ, किसको गुब्बारों को फोड़ने वाला खेल खेलना है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। अरे वाह, सभी ये खेलोगे।
हाँ दीदी, इस खेल में जीतने से इनाम मिलता है।
अब बताओ, किसको रिंग फेंक कर उपहार जीतने वाला खेल खेलना है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ।
दीदी, आपने ये क्या बनाया है?
मैंने आपकी इच्छा अनुसार एक तालिका बनाई है। इससे मुझे पता चलता है कि हर खेल के लिए मुझे कितने टिकट खरीदने पड़ेंगे। क्या तुम बता सकते हो हमें कुल कितने टिकट खरीदने होंगे?
पैंतीस।
पैंतीस।
बोलो तो हमें सबसे ज़्यादा किस खेल के टिकट्स चाहिए?
गुब्बारे फोड़ने वाले खेल के लिए।
सही। अब बताओ कि मुझे आठ से ज़्यादा टिकट कितने खेलों के लिए खरीदनी पड़ेंगी?
दो।
एकदम सही। देखा, मैंने आंकड़ों को इकट्ठा करके एक तालिका में आयोजन किया तो तुम सबने कितनी आसानी से मेरे प्रश्नों का उत्तर दे दिया।
हाँ दीदी। दीदी, चलो ना आंकड़ों के संकलन और उनके आयोजन से संबंधित एक और उदाहरण देखते हैं।
हाँ बिल्कुल। हमें खेलते खेलते वहाँ भूख भी तो लग जाएगी। तो चलो, अब हम खाने से संबंधित आंकड़े इकट्ठा करते हैं। तो अब तुम सब मुझे बताओ किस किस को गोलगप्पे खाने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात। किस किस को बुढ़िया के बाल खाने हैं? एक, दो, तीन, चार और पाँच।
दीदी, मेरे दांत में कीड़ा है, मैं मीठा नहीं खाता।
ठीक है। किस किस को समोसे खाने हैं? एक, दो और तीन। किसको ब्रेड पकौड़ा खाना है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात। किस किस को बर्फ़ का गोला खाना है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ।
दीदी, ये क्या बनाया है आपने?
इसे चित्रालेख या पिक्टोग्राफ कहते हैं। इसमें मैंने हर खाने के सामने उसे पसंद करने वाले बच्चों की संख्या चित्र के द्वारा दिखाई है। इस पिक्टोग्राफ को देखकर मुझे बताओ कि इनमें से कौन सा खाना सबसे ज़्यादा बच्चों को पसंद है।
बर्फ़ का गोला।
बर्फ़ का गोला।
एकदम सही। अब बताओ, हम समोसे ज़्यादा खरीदेंगे या ब्रेड पकौड़ा?
ब्रेड पकौड़ा।
एकदम सही। कितने बच्चों को गोलगप्पे पसंद हैं?
सात।
बहुत खूब। तो देखा, चित्रालेख भी आंकड़ों को आयोजित ढंग से दर्शाने का एक तरीका है। इससे हम कितनी जल्दी उत्तर दे सकते हैं।
हाँ दीदी।
अब आप सब घर जाओ। हम सब कल सुबह 11 बजे मेला देखने चलेंगे। तो बच्चों, आज आपने सीखा कि किस तरह हम आंकड़ों का संकलन करके उनको तालिका और चित्रालेख में आयोजित करें तो हम कितनी आसानी से आंकड़ों को समझ सकते हैं।
बच्चों, इस वीडियो में हमने आंकड़ों का संकलन, कलेक्शन करना और उन्हें संयोजित ढंग से लिखने के कुछ उदाहरण देखें।